नाउन जो किस प्रकार के हैं गे पर्टिकुलर प्रकार जब दर्शाते हैं तो उन्हें जेंडर कहा जाता है यह लेटिन लेंग्वेज के जीनस वर्ड से बना है जिसका मीनिंग काइंड और सौट है इस इन नाउन सेंस जेंडर मीन्स नाउन अफ पर्टिकुलर टाइप लुक अट दीस पिक्चर्स यूल क्लिरली अंडरिस्टेंड वाट जेंडर इस यह चार तरह के होते हैं मस्कुलिन जेंडर, पुलिंग, फैमिन जेंडर, इस्त्रिलिंग, कॉमन जेंडर, सामान्य जेंडर, और नमबर फॉर इस नूटर जेंडर इस्त्रिलिंग बनाने के तीन प्रकार होते हैं, ये तीन प्रकार से बनाए जा सकते हैं नमबर वन, बाइ यूजिंग एन एंटार्ली डिफरेंट वर्ड, बिलकुल अलग शब्द के द्वारा, सी दे एक्सांपल, बॉय गर्ल नमबर टू, बाइ एडिंग अ सीलेबल, इस्त्रिलिंग नाउन में वन समुह जोड कर भी बनाया जा सकता है, जैसे लाइन, लाइनेस नमबर ट्री, बाइ प्लेसिंग अ वर्ड बिफोर और आफ्टर, आगे आ पीछे एक शब्द जोड कर फेमिन जेंडर बनाया जाते हैं, for example, ग्राणफादर, ग्राणफादर, फॉक्स का फीमेल विक्सन होता है, मैं केजी टीचर डिटन्ट टेल मी दिस, मैं फॉक्स को इस उन्हें इस्तरिया पुरुष मान कर, for example, the sun, summer, winter, time, death, इन्हें strength, ताकत और हिंसा का सिंबोल माना जाता है, so they are used as masculine gender, यह पुर्लिंग के ग्रूप में काम में लिये जाते हैं, on the other hand, the moon, the earth, nature, represent beauty, gentleness, grace, so they are included in feminine gender, यह उदारता के symbol माने जाते है, इन्हें strilling माना जाता है, the moon has hidden her face behind a cloud, her, so I hope this topic gender is now clear to you, go through the topic twice or thrice, we will meet again with another interesting lesson on grammar, till bye, do the exercise, given there, keep watching, keep learning. जाते हैं